कि दिली से फ्लाइट थी मैं ऐसी मास से मिलके आ रहा हूं जो भिशले बीस दिन से जेजन्यू के एड़ ख्राउक दिली से कह रही है क Cristian 2012 कहा है मेरा नजीब कहा है नजीव एक ऐसा बेटा जो जयन्यूने साइंस का स्टुडेंट था एडीवीपी के कुछ लफंगों से उसकी लडाई होती है और उसे इत्मा पीटते हैं बारा लोग मिल करके पीटते-पीटते कहते हैं कि सबहत्तर हूरों के पास भेज दिया जाए सोचिये नफरतें कहों आ गई हैं दूसरे दिन से 11 बजे से वो गायब है दिल्ली से पुधान मंत्री आवास से महज 8 किलोमीटर की दूरी पर एक देश की टॉप मोस्ट युनिवस्टी से एक लड़का गायब है आम आदमी पार्टी के वधायकों को जहन्नम तक से ढूर के ला देने वाली पुलि को तलाश करके बिल्कुल जेम्स बॉर्ण की तरह मार देने वाली पुलिस पिछले 20 दिन से एक ऐसे लड़के को नहीं खोच पा रही है जो दिल्ली से गायब हुआ है एफ आई यार तक नहीं हो रहा है साब प्रॉक्टर पूरी बेशर्मी से कह रहा है कि हम नहीं कराएंग बहुत बुरा वक्त है राम का मंदिर बनाने वाले लोग ना थो राम का मंदिर बनाने की महिम में लग गए है वक्त बहुत बुरा है समझना है भूलना है खामोशी से काम नहीं चलेगा अगर खामोश रहे तो आने वाली नसले नहीं बोल पाएंगी मैं बहुत चोटी सी न कुष प्रनाने के लिए ही आपका जहन बनाना चाहता थ hours subject के और उसके बहते विए ऊसुमय की झाने क्यों मुझे मरी अम्मी आपके इज़र आए लगा कि मैं गायख हुआ होता तो शाइद मेरी अमी भिया ऐसी ही रहती है आप गाइब हुए होते तो शायद आपकी अम्मी भी ऐसी ही रोती में अजब बर्दाओं साब सुना था के बेहद सुनहरी है दिली समंदल सी खामश गहरी है दिली सुना था के बेहद सुनहरी है दिली समंदल सी खामश गहरी है दिली मगर एक मा की सदा सुन न पाए तो लगता है गूंगी है बहरी है दिली मेरे आशों के साथ शामिन होंगे तो मुझे लगेगा कि जाया नहीं हुए है मेरे आशों जी बिल्कुल बहुत रोया था मैं उस मां से मिलके लोटते वक्त दो दिन तक अजीब मन ही नहीं था आज भी मैं अश्पाक साब से कह रहा था कि आज बहुत बड़ा प्रोटेस्ट था जहन्यों में केज्रिवाल थे मरिशंकर एयर साब थे निवेदिता मेनन थी प्रकाशकराग थे शशी थरूर साब थे मैं आना नहीं चाह रहा था सुनहरी है दिली समंदर से खामोश गहरी है दिली मगर एक मा की सदा सुन ना पाए तो लगता है गूंगी है बहरी है दिली वो आखों में अशकों का दरिया समेटे वो उमीद का एक नजरिया समेटे वो आखों में अशकों का दरिया समेटे यहां कहे रही है वहां कहे रही है तब कल के एक मा कहे रही है नहीं पूछता है कोई हाल मेरा कोई लाके दे दे मुझे लाल मेरा कोई लाके दे दे मुझे लाल मेरा सुना था के बेहद सुनहरी है दिली समंदर सी खामोश गहरी है दिली मगर एक मां की सदा सुन ना पाए तो लगता है गुंगी है बहरी है दिली वो आखों में अश्कों का दर्या समेटे वो उमीद का एक नजर्या समेटे यहां कहे रही है वहां कहे रही है तरप करके एक मां कहे रही है कोई पूछता ही नहीं हाल मेरा कोई लाके दे दे मुझे लाल मेरा के उसे लेके वापस चली जाऊंगी मैं पलत कर कभी फिर नहीं आऊंगी मैं उसे लेके वापस चली जाऊंगी मैं पलत कर कभी फिर नहीं आऊंगी मैं वही है बुढ़ा पे का मेरे सहारा वह बिछडा तो जिंदा ही मर जाऊंगी मैं क्या पर्द है क्या फिक्र है दोस्तों ये फिक्र है ये दर्द है ये शायरी है उसे लेके वापस चली जाऊंगी मैं पलत कर कभी फिर नहीं आऊंगी मैं वही है बुढ़ा पे का मेरे सहारा वह बिछडा तो जिंदा ही मर जाऊंगी मैं वही है मेरी जिंदगी की कमाई वही है मेरी जिंदगी की कमाई वही तो है सदियों का आमाल मेरा कोई लाके दे दे मुझे लाल मेरा नहीं पूछता है कोई हाल मेरा कोई लाके दे दे मुझे लाल मेरा आखरी बन पढ़ता हूं इस लजन का पढ़ें अवरान साथ महज 5-6-7 किलोमीटर के इर्द गिर्द सारे टीवी चैनल्स हैं सारे प्रॉमिनंट लीडर्स के आफिसे जहें घर हैं मिनिस्टरों के घर हैं महोबा में हमारे देश का पुधान मंतरी कहता है कि मुस्लिम महिलाओं का हक दिला के रहूंगा मेरा मन करता है कि मैं उनके घर के बाहर जाओं चीख करका उनसे कहूं कि नरेंद्र मोदी साहब अगर मुस्लिम महिलाओं को अपनी बहन मानते हैं उनका हक दिलाना ही चाहते हैं तो नजीब की अम्मी को अपनी बहन माल लीजे और ला दीजे वापस अपने पहाँ जेए जिंदा बाद इम्रान भई बाद मैं आखरी बन परता हूं इस नजम का बेशेक वाई केटेगरी की सुरक्षा लेकर के वाई केटेगरी की सिक्यूरिटी लेकर के इस देश के तिहार से लटे हुए अंकर अपने न्यूज रूम में बैट करके टीवी चैनल्स पे नाग और नागिन की खबरें चला रहे हैं लेकिन महस चारबाइस किलो मिटर दूर नहीं तरबती हुए मान ही दिख रही है इसलिए क्योंकि वह मसल्मान है क्योंकि ग्राइब में बच्चे का नाम नजीब है कैसा मुल्क बना रहे हैं सहबाब कैसा हंदुस्तान बना रहे हैं मैं आखरी बन परता हूं साथ इसमेसे का ये टीवी के अंकर कहां मल गई है बयान करना होगा वा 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 ये टीवी के अंकर कहां मल गई है ये गांधी के बंदर कहां मल गई है ये टीवी के अंकर कहां मल गई है ये गांधी के बंदर कहां मल गई है मेरी चीख और मेरी फर्याद कहना ये मोदी से एक मा की रुदाद कहना मेरी चीख और मेरी फर्याद कहना ये मोदी से एक मा की रुदाद कहना कहीं जूट की शक्सियत बहना जाए कहीं जूट की शक्सियत बहना जाए ये नफरत की दीवार छट बहना जाए ये नफरत की दीवार छट बहना जाए है एक माँ के अशकों का सेलाब साहब कहीं आपकी सलतनत बहना जाए कहीं जूट की शक्सियत बहना जाए ये नफरत की दीवार छट बहना जाए है एक माँ के अशकों का सेलाब साहब कहीं आपकी सलतनत बहना जाए हो जरसा गया है गुलिसता वतन का जुल्म था जाती थी इससे पहले भी लेकिन ये जो नंगई सडकों पर उतराई है न ये नहीं थी इससे पहले इसके लिए लड़ना है लड़ना तो पड़ेगा साहब जरसा गया है गुलिसता वतन का जरसा गया है गुलिसता वतन का नहीं तो ये भारत था खुशहाल मेरा कोई लाके बेबे मुझे ला बार बार